कि नमस्कार दोस्तों यूप एक बात करता हूं और आज बात करेंगे 27 और 28 नौंबा के जैसे कि अपन रोज करते हैं ठीक है मेरा यह वीडियो आपको डेली 8 विजे मिल जाता है करेंट अफेस का आप देख सकते हैं लेकिन मुझे एक बात का यह मलाल है कि आप लोग वीडिय नहीं देख रहे हैं तो यह गलत बात है जदा से जदा वीडियो को सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाश्ट तक पुरा देखिए यह आज का सूविचार सफलता एक दिन में नहीं मिलती सफलता एक दिन में नहीं मिलती मगर ठान लो तो एक दिन ज़रूर मिलती है अगर अपने अंदर ऐसा कुछ ऐसी फिलिंग्स हैं तो हाँ हम आगे बढ़ सकते हैं कुछ कर सकते हैं चलिए चुरू करते हैं आज की कांटर फैर्स ये जिने आप तस्वीर में देख रहे हैं ये भारत की एक महतोपून परतेश्ठिद पद पर इस्त 1980 बेच के राजस्तान के डेर के आईएस सुनील अरोडा देश के मुखे चुनाव आयोग निउक्त किये गए हैं वह ओपी रावत की जगह लेंगे दो दिशंबर को अपना पत्भार संभालेंगे उन्हें पिसली साल ये सितंबर में चुनाव आयोग निउक्त किया गया था चुनाव आयोग 2019 के लोग सिबा चुनाव का आयोजन उन्हें की नेतरतों में करेगा अरोडा सुचना एंव परसारण सचीव और कोसल विकाज ये उधम शीलता मंतराले के सचीव रह चुके हैं तो इनका ये ध्यान में रखना कि जो नए चुनाव आयोगते मुखे चुना रणवीर सिंग वरिष्ट आई एस अफसर रणवीर सिंग को दिल्ली का मुखे निरवाचन अधिकारी निक्त किया गया है वह विजय कुमार देव को इस्थान लेंगे देखिए पहले विजय कुमार देव थे ये मुखे निरवाचन अधिकारी थे दिल्ली के लेकिन इनको केडर के आईयस अदिकारी हैं रणवीर सिंग कई एहम पदों पर काम कर चुके है उनके पास लंबा प्रसासनिक अनुबब भी है ठीक है तो यहां पर दो क्यूस्षंज है एक तो दिल्ली के मुखे निर्वासन अदिकारी रणवीर सिंग और एक दिल्ली के मुखे सचीव विजय देव नेक्स्ट आगे बात करें करतारपुर कोरिडॉर की जिसके बारे में मैंने आपको बताया भी था और इसकी एक बात और बताना चाहूँगा करतारपुर कोरिडॉर की आधार सिला किसने रखी तो कर्तारपूर कोरिडोर की स्थापना जो आधार से लाए वो रखी M.Wenka Naidu ने 27 नौंबर को ठीक है और 28 नौंबर को पाकिस्तान की ओर से रखी जाएगी इम्रान खांदुआ रहा हूँ किस प्रकार के रोकेट बनाने के लिए IIT कानपूर DRDO वा सहयोग करेगा वो है 122 mm Extended Range Rocket और इसकी जो मारक शमता है वो 70 km होगी 70 km घराना आद्रभूमी किस राज्य में काफी इंपोटेंट है यह जमू कस्मीर में यह आपको याद रखना है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं पुरुस होकी वर्ल्ड कप 2018 की कहां पर आयोजित होगा इसका उद घाटन हो चुका है और उद घाटन में इसमें भाग लिया था मादूरी दिख्षित नहीं यहाँ पर जो कार्य करम हुआ था उसमें भाग लिया था मादूरी दिक्षिदी ठीक है और इसका आयोजन होगा कलिंग स्टेडियम ओडिसा में कलिंग स्टेडियम ओडिसा यह आपको धान में रखना है उनली पुरुस होकी वर्ल्ड कप राष्टी दुग्द दिवस कब मनाया जाता है राष्टी दुग्द दिवस परतिवरश 26 नवमर को मनाया जाता है सैयद मोदी अंतर राष्टी चेंपिंशिप 2018 किसने जीती यानि भारत की ओर से सुमन पदक जीता है इसमें समीर वर्मा ने नेक्स्ट हाल ही में UNICEF इंडिया का यूथ एडवोकेट के से निफ्ट किया गया है तो वो है नाहिद अफरीन कमेंट करके आप ये बताइए UNICEF का हेड ओपिस कहां पर है विश्वशी OPD दिवस कब मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है 21 नवमर को कमेंट करके ये बताइए सविधान दिवस कब मनाया जाता है किस बारती मुक्यवाज ने महिला विश्व बॉक्सिंग चेंपेंशिप 2018 में सोन पतक जीता तो वो है मेरिकॉंग कमेंट में ये बताइए मेरिकॉंग किस राज्य से हैं सयाजी रतन पुरुषकार 2018 से किसे समानित किया गया ये अमिताब बच्चन आप कमेंट करके ये बताइए मधूशाला जो रचना है मधूशाला रचना वो किस ने लिखी मधूशाला के रचनाकार कोण है चलिए अगे बढ़ते हैं इमपेक्ट बेस्ट फॉर्कास्टिंग एपरोच नमक तक ने की विक्सिप किया भारती मोसम में विग्ञान विभागने या आपको दान में पूझ सकता है कि impact best forecasting approach किस ने launch किया तो यह किया है भारतिय मोसम विग्यान भागने आई एफ एफ आई दो हजार अठारा में किस फिलम मेकर को lifetime achievement award प्रधान किया गया तो वो है डेन वोलमेन परवतिय ओस्धी पर भारत में सविधान दिवस कब मनाया जाता है तो भारत में सविधान दिवस मनाया जाता है 26 नॉमबर को सयद मोदे international badminton championship 2018 पुरुस एकल का खिताब किस ने जीता तो वो है तो आप ने अच्छे से वीडियो एंजोई किया सुरू से लाश्ट तक उसके लिए आपका धन्यवाद और यह था अपना करेंटरफेस का आज का वीडियो ठीक है और साथी साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर कीजे जो लोग मुझे से जूड़े हुए हैं उनसे यह रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करें ताकि बेनिफिट आपको भी हो और मुझे भी थैंकियो सो मच धन्यवाद